Good morning student, today we are started online class and this is the video for Hindi of class UKG. Let's start discussing about chapter 1 and the topic of chapter 1 is alphabet, यानि वर्नमाला. इस पार्थ में हम ये पढ़ेंगे कि वर्नमाला क्या है. मेरा आज का चेप्टर है वर्नमाला, हम आज पहली चेप्टर पढ़ रहे हैं और मेरा पहली चेप्टर में है वर्नमाला. तो हम आज ये जानेंगे कि वर्नमाला क्या है, वर्नमाला में कितने वर्न होते हैं, तथा वर्न क्या है, और इनके कितने प्रकार होते हैं. तो चलो हम जानें ये कि वर्नमाला क्या है. तो जैसे कि मैंने यहाँ वेडियो में दिखाया है, दिखाया है कि यह है वर्ण माला और यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि वर्णों के विवस्थित समूह को वर्ण माला कहते हैं, या हम यह भी कह सकते हैं कि किसी भासा की समस्त वर्ण के समूह को वर्ण माला कहते हैं, ठीक है तो हम आगे चले देखते हैं, अब परतीहिक भासा की अपनी अपनी वर्ण माला होती है, हर एक भासा की अलग-अलग वर्ण माला होती है, जैसे कि हिंदी भासा की हम देख लें, हिंदी में देख लें, तो हिंदी में 52 वर्ण माला होते हैं, जैसे कि अ से लिखर के ग्यात तक 52 वर्ण हो जाते हैं तो इस 52 वर्ण हो जाते हैं तो यानि कि हमारा ये भी एक अंचर बनेगा कि वर्ण माला में 52 वर्ण होते हैं चलिए हम आगे पढ़ते हैं कि अंग्रेजी वर्ण माला में कितने वर्ण होते हैं तो हम ये जानेंगे कि अंग्रेजी वर्णमाला में A, B, C, D से ली करके Z तक के 26 लेटर हो जाते हैं 26 लेटर हो जाते हैं यानिकि 26 वर्ण हो जाते हैं तो हम ये जानेंगे कि अंग्रेजी में 26 लेटर होते हैं ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं, अब तो हम ये जान चुके हैं कि वर्ण माला में कुल टोटल, हिंदी वर्ण माला में 52 letters होते हैं, अब हम आगे जानेंगे कि वर्ण क्या है, अब देखेंगे कि वर्ण किसको कहते हैं, अब इसको जानेंगे हम, तो यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ बताया है कि भासा की सबसे चोटी एकाईं को वर्न कहते हैं क्या भासा की सबसे चोटी एकाईं को वर्न कहते हैं ठीक है इससे ये भी कहा जाता है या भी हम ये भी उसको कह सकते हैं कि जिसके खंड या टुकड़े नहीं किये जा सकते हैं, उसे हम क्या कहेंगे, वर्न कहेंगे, अब हम ये जानेंगे, वर्न और वर्नमाला तो हमने जान लिया, लेकिन अब हम ये जानेंगे, कि वर्न जो होते हैं, वर्न के कितने प्रकार होते हैं, अब तो हम ये जानना चाहे कि कि प्रकार के होते हैं तो दो क्लव स्वार्व और डुसरा इक बताएंगे तो आगले विडियो में यह बताएंगे कि स्वार्वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, स्वार्वर्ण में कितने वर्ण होते हैं, एवाम वेंजन वर्ण में कितने वर्ण होते हैं, तो हम अगले वीडियो का इंतजार करेंगे, तब तक हम ये वीडियो ये वर्ण को यादर कर लेंगे, थैंक यू